नमस्कार, स्वागत व अभिनंदन करता हूँ आप सभी दर्शकों का हमारे YouTube, Facebook व Instagram पर, और उम्मीद करता हूँ आप अच्छे हैं, स्वस्थ हैं। आज की वृषभ राशि की चर्चा होगी शनि ग्रह के मार्गी फल की। शनि न्यायमूर्ति, कर्म फलदाता, जिनका प्रभाव बहुत व्यापक है, जिनके प्रभाव से हर व्यक्ति कहीं ना कहीं भयभीत भी होता है और जब इनकी कृपा शुभ रूप में प्राप्त हो तो उसके जीवन के वारे न्यारे भी होते हैं। अब शनिदेव एक लंबी समय के बाद, क्योंकि 17 जून को ये वक्री हुए थे, यानी कि उल्टे चल रहे थे, उसके बाद से अब ये 4 नवंबर को मार्गी हो रहे हैं, यानी कि सीधे चलने शुरू होंगे। अब जैसे ही इनकी सीधी चाल प्रारंभ होगी तो इसके क्या फल हमें प्राप्त हो सकते हैं, किस रूप में हमारे जीवन को ग्रह प्रभावित कर सकते हैं, ये पूरा का पूरा डिटेल विश्लेषण आज मैं आपको बताऊंगा। और अगले जो 3 महीने हैं वो आपके लिए अत्यंत लाभदायक रहने वाले हैं, ऐसा आपकी वृष राशि की स्थिति कहती है। और वृष राशि का फल बताते समय बताते समय मुझे खुद भी इसलिए इतना हर्ष हो रहा है क्योंकि आपकी राशि के जो मालिक हैं वो शुक्रदेव हैं और शनि के साथ इनकी मित्रता है। अब ऐसे में शनि महाराज के पास दो महत्वपूर्ण भाव की जिम्मेदारी आ जाती है, एक भाग्य की और दूसरा कर्म की। ये डिस्प्ले में आपको Kundli दिखाई दे रही है, जहां 2 नंबर लिखा है ये वृषभ राशि है और ये घर है आपका मान सम्मान, आपके यश वैभव का, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा का, और इस घर के मालिक शुक्र हैं। और जहां पर आप ये 10 नंबर लिखा देख रहे हैं, 10 नंबर है मकर राशि और 11 नंबर है ये कुंभ राशि। और ये 10 और 11 नंबर वाले जो ये भाव हैं बॉक्स, ये होते हैं भाग्य के और धार्मिक जीवन के, विदेश के, पुत्र पौत्र के। और जो 11 नंबर लिखा है वो होता है कैरियर, कर्म, नौकरी, उन्नति, सरकारी नौकरी। तो दो महत्वपूर्ण स्थान हैं और शुक्र की मित्र हैं और शनि महाराज इसी घर में आपको बैठे हुए दिखाई भी पड़ रहे हैं। अब यहाँ ये सीधी चाल चलेंगे, तो जैसे ये सीधी चाल चलेंगे तो जो इन्होंने एक शश नाम का महापुरुष राजयोग आपके लिए बनाया हुआ है, इस राजयोग के जो शुभ फल हैं वो आपको प्राप्त होने लगेंगे और बड़े जबरदस्त रूप में प्राप्त होने लगेंगे। मतलब ऐसे समझ लीजिए पूर्ण रूप से ये राजयोग आपके जीवन में एक्टिवेट हो जाएगा। भाग्य के लिए भी अच्छा है, कर्म के लिए भी अच्छा है। अब ये पूरा डिटेल चर्चा आपसे शुरू करें उससे पहले मैं आपको विशेष रूप से ये बता देता हूं कि आप इसका और ज़्यादा रिजल्ट, बेनिफिट किन किन लोगों को प्राप्त हो सकता है। जैसा आप जानते हैं कि रोग के, दुख के, विपत्ति के, तनाव के, ऐसी सब चीज़ों के जो कारक ग्रह हैं वो शनि महाराज होते हैं। अब शनिदेव दुख से भी निकालेंगे, विपत्ति से भी निकालेंगे, तनाव से भी निकालेंगे। अभी तो आपके उल्टे चल रहे हैं, इस वजह से स्ट्रेस भी दे रहे हैं।
आपको धैर्यवान भी बना देंगे। अगर आपने अभी धैर्य खोया हुआ है तो धैर्य भी बढ़ेगा। ये आपको इस प्रकार के नेगेटिव फल को पॉजिटिव की तरफ लेते हुए आ रहे हैं अपने साथ में। इसके अलावा इनका जो काम है बेसिक वो है न्याय का। तो अगर आप जुडिशरी में हैं या आप वकील हैं या आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर हैं, मतलब सरकारी पीपी हैं वकील, या आप लोहे का काम करते हैं, मेटल का करते हैं, एल्यूमिनियम का करते हैं, या फिर आप माइनिंग का काम करते हैं, कोयले का काम करते हैं, आप फार्मिंग करते हैं, अच्छे बड़े लेवल पर करते हैं, भूगर्भ जो पृथ्वी का भूगर्भ होता है उससे संबंधित यदि आप कोई भी काम करते हैं, आपकी किस्मत निश्चित तौर पर अब बदलेगी। इसके अलावा यदि आप मजदूर वर्ग से ताल्लुकात रखते हैं, आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, आप अधीनस्थ कर्मचारी हैं, आपको लाभ प्राप्त होगा। आप स्पेयर पार्ट्स का काम करते हैं, आपको लाभ प्राप्त होगा। अगर आपको कारावास हो रखा है, आप जेल में हैं या आपका कोई रिश्तेदार है, तो उसको यहाँ पर अब ऐसे शुभ योग बनेंगे कि कुछ राहत मिल सकती है, कारागार से मुक्ति मिल सकती है। अगर आप खनिज का काम करते हैं, आपको विशेष रूप से लाभ प्राप्त होगा। आप शेयर बाजार में काम करते हैं तो भी आपको कुछ भाग्य के अनुरूप लाभ प्राप्त होगा। बस आपका बुध भी Kundli में बलवान होना चाहिए, क्योंकि शेयर मार्केट के कारक बुध ग्रह होते हैं। अगर बुध कमजोर हुए तो फिर ये लाभ शेयर मार्केट में नहीं आने देते। इसके अलावा अगर आपको वायु विकार चल रहा है तो उसमें आपको रिलीफ मिलेगा। आपको शत्रु का भय प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से काफ़ी ज़्यादा बना हुआ है, उसमें आपको रिलीफ प्राप्त होगा। अगर आप लुब्रिकेशन का, तेल का काम करते हैं, सरसों के तेल का या तिल का काम करते हैं, आपको लाभ प्राप्त होगा। और साथ में क्या प्राप्त होगा? आप भाग्य और आपका कर्म, क्योंकि भाग्येश होकर के कर्म के घर में बैठे हैं तो भाग्य के अनुरूप आपके काम बनेंगे। बहुत महत्वपूर्ण है। पिता के साथ किसी भी रूप में मतभेद चल रहे थे, उनसे आपको मुक्ति मिलेगी इन मतभेदों से। अगर आपके विदेश जाने की इच्छा है वो पूरी नहीं हो पा रही है तो विदेशों से रुकी हुई अटकी हुई फाइलें क्लियर होंगी। आपको पुत्र पौत्र का सुख प्राप्त होगा। आपको उत्तम विद्या का लाभ भी प्राप्त होगा और साथ में आपके धार्मिक जीवन में रुचि भी बढ़ेगी। ऐसे ग्रह योग संयोग आपके Kundli में बनते हुए नजर आ रहे हैं, ये मैं आपको पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूं। इसके अलावा अब आपके नौकरी के घर में ये राजयोग एक्टिवेट होगा जो शश नाम का बना हुआ है, जहां 11 नंबर लिखा है, तो यानी कि सरकारी नौकरी मिलने के अवसर आपको प्राप्त होंगे। नौकरी पहले से है तो उसमें ट्रांसफ़र के, प्रमोशन के योग बन सकते हैं। आपके ऊपर बहुत ज़्यादा कर्जा चढ़ा हुआ है, कर्जे से मुक्ति मिलेगी। या मान लीजिए बैंक बहुत ज़्यादा दुखी कर रही है और आप कन्वेंस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप सामने वाले को कन्वेंस कर लोगे, यानी कि शनि की बैकिंग आपको प्राप्त होगी। आपको अपनी आजीविका को चलाने में काफ़ी ज़्यादा चुनौतियां फेस करनी पड़ रही हैं, तो आपके आजीविका के जो संसाधन हैं उनमें आपको बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। इस प्रकार के जो फल हैं वो यहाँ पर आपको प्राप्त होंगे, ऐसा आपकी Kundli कह रही है और बहुत इम्पॉर्टेंट रूप में कह रही है। तो इसलिए दोस्तों मैं आपसे कह देना चाहता हूँ कि आप ज़्यादा चिंता ना करें। आपके लिए जो ये 4 नवंबर 2023 से शनि का मार्गी फल है ये बहुत महत्वपूर्ण है और इसमें काफ़ी अच्छे शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे। इसी प्रकार से इनकी जो तीसरी दृष्टि है वो खर्च के घर पे जा रही है, जहां पर 1 नंबर लिखा हुआ है। अब खर्च जरूर कराएंगे पर लोभ बढ़ा देंगे, यानी कि ऐसे नहीं है कि बिल्कुल अनायास होंगे, बहुत मजबूरी में ही पैसा निकालोगे, ऐसा आपकी Kundli कहती है। प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो लेन देन है आपके, जिनमें बहुत अटकाव हो रहा है या काम में बहुत स्लो गति से फल मिल रहे हैं, वो ज़रूर बनने लगेंगे 31 दिसंबर के बाद से और मई 2024 से पहले पहले। इसके अलावा दाम्पत्य जीवन के अंदर भी थोड़ा सा यहाँ पर आपको सुकून निश्चित तौर पर मिलेगा, क्योंकि इनकी जो दृष्टि है वो मैरिज लाइफ के घर में है, पर है शत्रु राशि पर, पर वक्र मार्गी हो रहे हैं तो थोड़ा रिलीफ जरूर देंगे। ये है आपका फल। अगर आप भी Kundli बनवाना दिखवाना चाहते हैं संपर्क कर सकते हैं। नवरात्रे आ रहे हैं अभी, तो नवरात्रों में भी पूजा पाठ के लिए हमें संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।